दोस्तों, आज हम बात करेंगे prostate gland के बारे में, क्योंकि ये मेल्स में होता है और हर पर्सन को इससे असर होता है 50 इयर्स के बाद, जिसके बारे में हमारा जानना बहुत ज़रूरी है। ये prostate एक gland होता है जो एक अखरोट के साइज़ का होता है और हमारे पेशाब की थैली में नीचे होता है। और यूरिन जब हम पास करते हैं तो इसके अंदर एक होल होता है जिसके थ्रू, यूरेथ्रा के थ्रू बाद में यूरिन बाहर निकलता है। और prostate जो है ये अपने कुछ सिक्रीशंस हमारे यूरिन में डाल देता है और सीमन बनाकर वो भी इसके थ्रू, यूरिन के थ्रू निकलता रहता है। बात आती है prostate की उम्र के साथ बढ़ने की। जैसे जैसे एज बढ़ती जाती है prostate का साइज़ बढ़ता जाता है और एक सर्टेन एज आने के बाद हर मेल का prostate का साइज़ बढ़ चुका होता है। इस तरीके से कि जब यूरिन आता है तो एकदम आ जाता है और वो पोस्टीरियर यूरेथ्रा से आगे की तरफ आता है, दो चार बूंद निकल जाता है जब तक पर्सन बाथरूम जाए। इसको कहते हैं अर्जेंसी ऑफ यूरिन। फिर दूसरी बात क्या होती है कि यूरिन जब करने जब पर्सन खड़ा होता है उसको यूरिन निकलता ही नहीं, फिर वो वापस आके जब अपनी कुर्सी पर बैठते हैं तो फिर यूरिन आ जाता है। इसको कहते हैं हेजिटेंसी ऑफ यूरिन। साथ में पेशाब की धार पतली होती जाती है और बाद में यूरिन जो है ड्रॉप ड्रॉप करके गिरना शुरू हो जाता है। और एक स्टेज ऐसी आती है कि यूरिन जो है निकलना ही बंद हो जाता है, जिसको हम रिटेंशन ऑफ यूरिन कहते हैं। और कई बार अगर एकदम ब्लैडर से यूरिन निकले तो वहाँ पर ब्लीडिंग होकर पेशाब में ब्लड भी आ सकता है। तो ये तो हो गए prostate gland के बढ़ने के लक्षण। अब बात मैंने उठाई क्यों? क्योंकि prostate gland में कैंसर भी बड़ा कॉमन होता है और ये कैंसर जो होता है ये मेल्स के होने वाले कैंसर मेरे ख्याल से सबसे कॉमन होता है। बस अच्छी बात यह है कि टाइमली डिटेक्ट होने में अगर आप ऑपरेशन कर दें तो मरीज़ हंड्रेड परसेंट ठीक हो जाता है, क्योंकि उसके मेटास्टेसिस थोड़ा लेट होते हैं, पर जब वो होते हैं वो हमारे बोन्स में, ब्रेन में, किसी में भी हो सकते हैं, जिस तरीके से हमने कई सेलिब्रिटीज़ में होते हुए देखा है। तो हमें करना क्या चाहिए? एक तो ये है कि एक टेस्ट होता है प्रोस्टेटिक स्पेसिफिक एंटीजन, जिसको पीएसए कहते हैं। इसका चेकअप 50 साल के बाद साल में एक बार तो करा लेना चाहिए। नॉर्मली ये चार के वैल्यू से कम होता है और बढ़ भी जाता है थोड़ा सा, तो इसका रेगुलर चेकअप हर साल होना चाहिए। अगर सडन राइज होना शुरू हो जाए इसमें तो इसको देखना होता है। पर माइंड you, ये कोई कैंसर का डायग्नोस्टिक टेस्ट नहीं है, ये स्क्रीनिंग टेस्ट है। यानी कि अगर ये ज़्यादा आता है तो आप इसकी तरफ ध्यान देंगे, ये नहीं कि ज़्यादा आया तो आपको कैंसर है। और ये प्रोस्टेटिक स्पेसिफिक एंटीजन जो होता है ये हमारे prostate के अंदर टिश्यू से बनता है और कैंसर सेल से भी बनता है। तो prostate का साइज जैसे जैसे बढ़ता जाता है पीएसए का लेवल बढ़ता जाता है। इसलिए अगर आपकी उम्र 30-40 साल है तो पीएसए कम होगा, अगर आपकी उम्र ज़्यादा है और prostate gland का साइज़ बढ़ गया तो इसका रिपोर्ट ज़्यादा होगी। अब हम आ जाते हैं कि पीएसए किस किस चीज़ में बढ़ता है।
एक तो ये उम्र के साथ बढ़ता है, वज़न के साथ बढ़ता है, अगर आप मोटे हैं तो पीएसए बढ़ जाएगा। एक्सरसाइज करने के बाद आप देखेंगे तो ये बढ़ेगा। आप अगर आ, किसी पर्सन को इन्फेक्शन है यूरिन का या prostate का तो ये बढ़ जाएगा। हमने अपने तजर्बे में देखा है कि यूरिन के इन्फेक्शन से या प्रोस्टेटाइटिस में 20, 25, 30 तक पहुंच जाता है और अगर आप इन्फेक्शन ठीक करें तो फिर ये चार या पाँच या तीन तक आ जाता है। और सेक्सुअल एक्टिविटी के बाद पीएसए का लेवल ज़्यादा देखा गया है। तो इस मैं चाहता था कि पीएसए के बारे में आपको मैं नॉलेज में डाल दूं कि ये एक स्क्रीनिंग टेस्ट है, ये कैंसर है या नहीं ये नहीं बताता, लेकिन अगर ये ज़्यादा आए तो आप रेगुलरली अपना पीएसए का लेवल का टेस्ट कराते रहिए। और इसका लेवल कई लोगों को पता नहीं है कि ये उम्र के तकाजे से भी बढ़ता है, जैसे एज बढ़ती है तो ये बढ़ता जाता है, और ये आफ्टर सेक्स इसका लेवल 24 घंटे तक बढ़ा हुआ हो सकता है और ये एक्सरसाइज के बाद भी बढ़ता है। तो जब भी आप ये टेस्ट कराएंगे तो इन एक्टिविटी से परहेज़ करने के बाद आप 24 घंटे के बाद ये टेस्ट कराइएगा। और अगर ये ज़्यादा आता है तो यूरोलॉजिस्ट को कि ये क्यों बढ़ा हुआ है, और अगर ये रेगुलरली रेज रहता है तो फिर इसका आगे निदान करना ज़रूरी हो जाता है, जिसमें सबसे पहले हम अल्ट्रासाउंड कर सकते हैं prostate का, एमआरआई करते हैं, और सबसे आसान होता है एक जो इंटरनल एग्जामिनेशन करके यूरोलॉजिस्ट अपने ग्लव्स पहन के लैट्रिन के रास्ते गुदा द्वार से उंगली डालकर prostate की फील देखकर ये बता सकते हैं कि ये कैंसरस फील है, ये नॉर्मल फील है। तो आप सबका मेरे साथ जुड़ने के लिए धन्यवाद। इस तरह के अपडेट मैं आपको देता रहूँगा। अगर आप ऐसे अपडेट चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक माइंडेड पीपल में शेयर कर दीजिए। आप सबका मेरे साथ जुड़ने के लिए धन्यवाद।